Welcome to the Guru classes. जैसे कि हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में अपने बेसिक कंसेप्ट के चैप्टर की थ्योरी वो मैंने कंप्लीट कर लिया। तो अब हम बात करेंगे VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM की, ठीक। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM। चलो, इससे पहले क्या है कि हम लोगों ने सारे बेसिक किए थे, लेकिन उसमें मैंने आपको यूनिट ऑफ REFRIGERATION नहीं बताया था। तो सबसे पहले वही देख लेते हैं। यूनिट ऑफ, यूनिट ऑफ REFRIGERATION, जो हमारे यूनिट ऑफ REFRIGERATION है वो जनरली दिखाते हैं, जनरली जो दिखाते हैं वो दिखाते हैं टी आर से। टी आर को एक्चुअली में बोलते हैं tonnage of REFRIGERATION, tonnage of REFRIGERATION। और इसकी जो रीडिंग है वो क्या होती है, वन टी आर किसके बरा-, कितने के बराबर होता है, वन टी आर होता है आपका एक्चुअली में 3.5 किलो वाट। ये इंपॉर्टेंट है, नोट। वन टी आर क्या होता है, 3.5 किलो वाट। और इसके अलावा क्या होता है, 210 किलो जूल पर मिनट, या फिर होता है आपका 50 किलो कैलोरी पर मिनट। बोले कि ये तो आपने सीधा सिंपल सिंपल बता दिया, लेकिन होता क्या है, तो होता क्या है वो हम आपको अब डिफाइन करने जा रहे हैं। मान लीजिए आपके पास, मान लीजिए आपके पास वाटर है, वो कितना है, वन टन। वन टन का वा-, वन टन वाटर है आपके पास, और जो जीरो डिग्री सेल्सियस इसका इनिशियल टेम्परेचर है, जीरो डिग्री सेल्सियस इसका इनिशियल टेम्परेचर है। अब आपको इसे कन्वर्ट करना है किसमें, वन टन ऑफ वाटर, ये वही रहेगा और जीरो डिग्री सेल्सियस भी वही रहेगा, लेकिन आपको कन्वर्ट करना आइस में, ठीक। तो जब आपको इसे आइस में कन्वर्ट करना रहेगा तो आप इससे हीट निकालेंगे। यह एक्चुअली में क्या होता है, वन टनेज ऑफ REFRIGERATION आपकी वो अमाउंट ऑफ हीट होती है जो एक टन ऑफ वाटर जो जीरो डिग्री सेल्सियस है उसे जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस में कन्वर्ट करने के लिए 24 घंटे में जितनी टोटल हीट निकाली जाती है वो होती है एक टी आर। नहीं समझ आया, एक टन ऑफ वाटर जो जीरो डिग्री सेल्सियस पर है उसे एक जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस में कन्वर्ट करने के लिए जितनी हीट निकाली जाएगी, जिस रेट से हीट निकाली जाएगी वो भी टोटल चौबीस घंटे में, वो होगी आपकी एक टी आर के बराबर। अब आया समझ में? इसे डिफाइन कैसे करेंगे? It is amount of heat, amount of heat which is required to extract from one ton of water which is at 0 degree Celsius in order to convert in order to convert into equivalent ice in a day. Okay, चलो अब बात करते हैं अपने नए टॉपिक की। न्यूमेरिकल के लिए टेंशन मत लेना, मैं अलग से एक सीरीज बना रहा हूँ, उसमें सारे क्वेश्चन होते चले जाएँगे आपके। ओके, पहले वी सी आर एस भी पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं न्यूमेरिकल सॉल्व कराऊंगा। चलो, वी सी आर एस में होता क्या है, इसको बोलते क्या है? VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM. इसका फुल फॉर्म क्या है? VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM. ठीक, चलो VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM, इसमें कौन-कौन से कंस्ट्रक्शन डिटेल में क्या लिखोगे? इसमें एक्चुअली में होते हैं आपके चार डिवाइस। कितनी? फोर डिवाइस। कौन-कौन सी? कंप्रेसर, कंप्रेसर के बाद आता है कंडेंसर, उसके बाद होता है आपकी एक डिवाइस होती है जो थ्रॉटलिंग डिवाइस, उसके बाद आता है इवेपोरेटर। तो VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM में कि-, कितनी डिवाइस लगती हैं? चार डिवाइस। चार डिवाइस को आपस में कनेक्ट कर देते हैं। कंडेंसर से, कंप्रेसर से कंडेंसर, कंडेंसर से थ्रॉटलिंग डिवाइस, थ्रॉटलिंग डिवाइस से इवेपोरेटर, इवेपोरेटर से फिर से आपका कंप्रेसर। ठीक, चलो तो एक्चुअली में कंप्रेसर में होता क्या है? कंप्रेसर है क्या? यह एक मैकेनिकल डिवाइस है, मैकेनिकल डिवाइस है। इसमें इसका यूज किस लिए करते हैं? इसका हम यूज करते हैं प्रेशर को बढ़ाना, और ऐसा करने से हो क्या जाता है, प्रेशर और टेन, जब आप किसी को किसी भी सब्सटेंस को प्रे-, कंप्रेस करते हो आइसेंट्रोपिकली, तो उसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों इंक्रीज हो जाता है। ठीक, और कंप्रेसर, जनरली गैसियस, जनरली जो होता है गैसियस फेज के साथ डील करता है। ठीक है, कंप्रेसर क्या है? कंप्रेसर आपकी मैकेनिकल डिवाइस है, अ, मैकेनिकल डिवाइस है जिसमें हम आइसेंट्रोपिक कंप्रेस करते हैं गैस को। जब आप गैस को आइसेंट्रोपिक कंप्रेस करते हो तो उसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों बढ़ता है। कंडेंसर, कंडेंसर एक तरीके का हीट एक्सचेंजर है। जब हाईली टेम्परेचर पे जब, अ, उसमें आपका जो रेफ्रिजरेंट है कंप्रेस्ड होने के बाद जब कंडेंसर में पहुँचता है तो उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है सराउंडिंग से, तो वह एट कांस्टेंट प्रेशर अंदर की जो हीट है वो बाहर सराउंडिंग में भेज देता है। इसका मतलब क्या है? हीट रिजेक्शन करता है। कंडेंसर आपका हीट एक्सचेंजर होता है जहाँ पे at constant pressure heat reject होती है। ठीक है, अब बात आ गई, अब बात आती है थ्रॉटलिंग डिवाइस क्या है। थ्रॉटलिंग डिवाइस आपका एक ऐसी डिवाइस है जहाँ जो, जो हाईली, हाईली इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है। ठीक, हाईली इरिवर्सिबल प्रोसेस है। इसमें क्या होता है कि एंथैल्पी कांस्टेंट रहती है, ठीक, और आपका जो फेज है, और इसमें होता क्या है, ये हम, हम्म, प्रेशर एक्चुअली में रिड्यूस होता है। इसके बाद अभी हम आगे हम बना के दिखाएँगे। इवेपोरेटर भी आपका एक तरीके का हीट एक्सचेंजर होता है जहाँ पे at constant pressure, at constant pressure heat absorb होती है। चलो, अब बात करते हैं इसकी उस पे साइकिल पे। तो सबसे पहले ये है आपका इवेपोरेटर। इवेपोरेटर पे से बाद जो अटैच होता है वो आपका कंप्रेसर होता है। कंप्रेसर के बाद क्या होता है? कंडेंसर होता है। कंडेंसर के बाद क्या होता है? थ्रॉटलिंग डिवाइस। उसके बाद ये, अब देखो यहीं से समझना, मैं समझाऊंगा यहीं से। मान लीजिए इवेपोरेटर से निकल चुका है, तो यहाँ पे कंप्रेसर में आपकी जो रेफ्रिजरेंट है वो गया इसके अंदर। तो कंप्रेसर में क्या होता है कि आइसेंट्रोपिक कंप्रेस्ड होता है। तो उसके बाद आइसेंट्रोपिक कंप्रेस्ड होने के बाद आपका जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा होता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। ठीक, यहाँ पे कंप्रेसर है तो यहाँ पे वर्क हमें देना पड़ेगा। ठीक, इसके बाद क्या होता है, ये जाता है कंडेंसर में। कंडेंसर में आपका जो रेफ्रिजरेंट पहुँचता है वो कंडेंस होता है at constant, at constant pressure, और ये बाहर हीट को रिजेक्ट करता है, बाहर हीट को रिजेक्ट करता है। जब रिजेक्ट होने के बाद इसका जो एग्जिट होता है, कंडेंसर का जो एग्जिट है वो हमेशा ही लिक्विड में होता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ याद रखना, जब कंडेंसर से निकला तो कंडेंसर से क्या निकला? लिक्विड फॉर्म में। तो वही उसको ही हम थ्रॉटलिंग डिवाइस में भेजते हैं। जब थ्रॉटलिंग डिवाइस में जाता है तो वहाँ पे क्या होता है, थ्रॉटलिंग डिवाइस में प्रेशर रिड्यूस हो जाता है। ठीक, प्रेशर रिड्यूस हो जाता है और ये आपका थ्रॉटलिंग है वो आपका है हाईली इरिवर्सिबल प्रोसेस। ठीक, इसके बाद इवेपोरेटर में जाता है। इवेपोरेटर में जाता है तो यहाँ पे क्या होता है, आपका एक तरीके का लिक्विड होता है, लिक्विड रेफ्रिजरेंट होता है। यहाँ से इंटर करता है लिक्विड रेफ्रिजरेंट, और जब यहाँ से हीट लेता है तो इसका जो एग्जिट है वो होता है गैसियस, और प्रेशर इसमें कांस्टेंट रहता है। तो ओवरऑल आप समझ गए होंगे, इतना इसका प्रोसेस है। VAPOUR COMPRESSION REFRIGERATION SYSTEM में आपकी कंस्ट्रक्शन डिटेल, जिसमें चार डिवाइस होती हैं, compressor, condenser, throttling and evaporator, और इसकी ये रही साइकिल। ओके, तो इसके बाद का हम लोग पढ़ते हैं, चलो ठीक। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका एक कर्व पढ़ते हैं। चलो यहाँ बताते हैं, यहाँ पे। हम्म, तो आपका जब कंप्रेस हो रहा होता है तो कंप्रेस होने से क्या होता है, वन से टू मान लो कंप्रेस हो, आइसेंट्रोपिक है तो एंट्रोपी क्या रहेगी, कांस्टेंट, वन से टू। इसके बाद क्या होता है, at constant pressure, at constant pressure heat rejection, ये किसमें है आपका, ये है आपका कंडेंसर में, तो हीट रिजेक्ट करता है ये, ठीक। इसके बाद, इसके बाद क्या होता है कि ये पहुँचता है थ्रॉटलिंग डिवाइस में। थ्रॉटलिंग डिवाइस में एक्चुअली में at constant enthalpy, at constant enthalpy, at constant enthalpy आपकी प्रेशर में ड्रॉप होता है, ठीक। चलो, तो ये आपका पार्ट है कंप्रेसर का। ये है, ये कहाँ, ये किसमें है, ये आपका है कंडेंसर। ये क्या है आपका थ्रॉटलिंग। ये थ्रॉटलिंग का जो एग्जिट है वो इवेपोरेटर से कनेक्ट रहता है। जैसे ही थ्रॉटलिंग का एग्जिट होता है रेफ्रिजरेंट, उसका प्रेशर कम हो जाता है और उसे इवेपोरेटर में भेज देते हैं, और प्रेशर कम होते ही उसका टेम्परेचर भी रिड्यूस हो जाता है। तो अब क्या होता है, ये इवेपोरेटर में जाता है। तो इवेपोरेटर में क्या होता है कि ये हीट अब्जॉर्ब करता है, ठीक, हीट अब्जॉर्ब करता है, और इसका जो एग्जिट है वो हमेशा रखते हैं, क्योंकि अपना जो कंप्रेसर है वो केवल गैसियस फेज के साथ डील कर पाता है, इसीलिए इसका जो एग्जिट रखते हैं इवेपोरेटर का, वो उसका जो एग्जिट है हमेशा गैसियस फेज में होना चाहिए। मतलब super heated steam, super heated या सुपर हीटेड उसमें रहना चाहिए। सैच इस ये वाली जो लाइन होती है, ये वाला जो कर्व होता है वो होता है आपका सैचुरेटेड, और क्रिटिकल के इस साइड वाले को बोलते हैं सैचुरेटेड, सैचुरेटेड लिक्विड।
इस तरीके को इस साइड वाले को क्या बोलते हैं? सैचुरेटेड वेपर। और सैचुरेटेड वेपर के ये वाला जो रीजन है, इसके बाहर वाला रीजन है वो सुपर हीटेड होता है, सुपर हीटेड रीजन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, इसका जो एग्जिट है वो इवेपोरेटर का वो होना चाहिए सैचुरेटेड वेपर कंडीशन में, क्योंकि आपका जो कंप्रेसर है वो केवल और केवल गैसियस फेज के साथ डील कर पाता है, ठीक है। चलो तो प्रोसेस लिख लेते हैं। तो प्रोसेस वन से टू कंप्रेसर में क्या होता है, कंप्रेसर में हो रहा है isentropic compression in compressor, okay. तो यहाँ पे वर्क इनपुट कितना होगा, वर्क इनपुट होगा आपका S two minus H one, unit क्या होगी, kilo joule per K G. Process two to three, process two to three में क्या है, heat rejection at constant pressure. तो कितनी हीट रिजेक्ट होगी, वो होगी आपकी S two minus S three, बड़े में से छोटा वाला घटना। Process three to four, three to four है थ्रॉटलिंग प्रोसेस। कौन सी है, थ्रॉटलिंग प्रोसेस। थ्रॉटलिंग प्रोसेस को ही बोलते हैं isenthalpic process. Isenthalpic process, isenthalpic process का मतलब ये होता है कि एच थ्री बराबर एच फोर, क्योंकि एंथैल्पी आपकी कांस्टेंट रहेगी एच थ्री और एच फोर, और ये हाई इरिवर्सिबल है तो इस डायरेक्शन में देखो एंट्रोपी बढ़ रही है, ठीक। और प्रोसेस फोर टू वन, इसे ही बोलते हैं रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। इसमें क्या होता है, इसमें होता है आपकी हीट अब्जॉर्ब, और कितनी अब्जॉर्ब हो रही है, वो हो रही है आपकी H one minus H four. H बड़े में से हमेशा छोटा वाला घटाते हैं, ऐसी बड़ा वाला माइनस छोटा वाला, बड़ा वाला माइनस छोटा वाला, ठीक। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें चाहिए आपका सी ओ पी, हमेशा निकालते हैं। तो सी ओ पी मैंने क्या बताया, desired effect to the work input. Desired effect यहाँ पे है refrigeration effect divided by work input. तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या है, H one minus H four. Work input कहाँ है, कंप्रेसर में, S two minus H one.
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद इसकी जो क-, कुछ कैरेक्टरिस्टिक है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। Okay, okay, thank you class.